नमस्कार, मैं डॉक्टर के सी सैनी, सहायक आचार्य हिंदी, श्री कल्याण राजकीय कन्या महाविद्यालय सीकर। आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा जो वीडियो है उसमें हम चर्चा करेंगे भक्ति काल की सगुण काव्य धारा के कृष्ण भक्ति शाखा के सबसे प्रसिद्ध और प्रमुख कवि सूरदास पर। सूरदास ने कृष्ण भक्ति को जितना प्रसिद्ध बनाया उतना और किसी व्यक्ति ने और किसी लेखक ने ऐसा नहीं किया। सूरदास ने वात्सल्य रस को जितना प्रसिद्ध बनाया ऐसा उनके पश्चात और कोई कवि नहीं कर पाया। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी कहा था कि सूरदास वात्सल्य का वह कोना कोना झांक आए जो दो आंखों वाले भी नहीं झांक सकते। इसलिए सूरदास को विप्रलंब श्रृंगार का सबसे बड़ा कवि माना जाता है। आइए हम चर्चा करते हैं सूरदास के व्यक्तित्व और कृतित्व पर। सूरदास का जन्म वैशाख शुक्ल पंचमी को दिन मंगलवार संवत 1535 विक्रम को हुआ था। वल्लभाचार्य से आप 10 दिन ही छोटे थे। सूरदास के जन्म स्थान के संबंध में दो मत हैं जो निम्न प्रकार से हैं। पहले मत के जो विचारक हैं वो मानते हैं कि सूरदास का जन्म रुनकता ग्राम में, जिसको गऊ घाट बोलते थे, वहां हुआ था। ऐसा मानने वालों में तीन बड़े विद्वान हैं, श्याम सुंदर दास, रामचंद्र शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी। दूसरे जो विचारक हैं वो सूरदास का जन्म सीही ग्राम में मानते हैं, ऐसा वार्ता साहित्य में भी लिखा गया है। डॉक्टर नगेंद्र भी मानते हैं और डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त भी ऐसा स्वीकार करते हैं। लेकिन आचार्य शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी का जो मत है, श्याम सुंदर दास जी का जो मत है, वो रुनकता ग्राम ही सबने स्वीकार किया है। वल्लभाचार्य जी सूरदास के गुरु थे, उन्हीं से उन्होंने दीक्षा प्राप्त की और अष्टछाप के कवियों में भी विट्ठलनाथ ने उनको वल्लभाचार्य के चार शिष्यों के अंतर्गत ही स्वीकार किया। वल्लभाचार्य ने सूरदास को भगवत लीला वर्णन करने का उपदेश दिया था।
सूर भय के घिघियात काहे कु है, कुछ भगवत लीला वर्णन करो, ऐसा वल्लभाचार्य ने इनको कहा। सूरदास के द्वारा रचित 25 ग्रंथ बताए जाते हैं, परंतु ये सारे उपलब्ध नहीं है, जिसमें से तीन उपलब्ध हैं और यही प्रसिद्ध है, आप सभी जानते हैं। पहला है सूरसागर, दूसरा सूर सारावली, तीसरा है साहित्य लहरी। ये तीनों ग्रंथ सूरदास जी के प्रसिद्ध हैं। सूर की रचनाओं का सर्वप्रथम संपादन कलकत्ता में सन 1841 ईस्वी में राग कल्प द्रुम के नाम से हुआ था। अब सूरदास का जो साहित्य है <clears throat> उसके ऊपर विभिन्न विद्वानों के क्या अभिमत हैं, उनके ऊपर हम चर्चा करेंगे। सूरदास के सूरसागर का उपजीव्य भागवत पुराण का दसम स्कंद है। सूरसागर में उनचास सौ छत्तीस पद तथा बारह स्कंद हैं। सूरदास ने सूरसागर में तीन भ्रमर गीतों की योजना की है। यह महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सूरसागर में कितने भ्रमर गीत। प्रथम भ्रमर गीत पद संख्या चार हजार अठहत्तर से सैंतालीस सौ दस ही मुख्य है। शेष दो भ्रमर गीत पद संख्या सैंतालीस सौ ग्यारह से बारह और सैंतालीस सौ तेरह ये कथात्मक है। भ्रमर गीत का सर्वप्रथम एक पूर्ण प्रसंग के रूप में वर्णन श्रीमद् भागवत के दसम स्कंद के सैंतालीसवें अध्याय के बारह से इक्कीस श्लोक में मिलता है। यह भी महत्वपूर्ण जानकारी है। हिंदी साहित्य में भ्रमर गीत काव्य परंपरा का प्रवर्तन सूरदास जी ने किया था। सूरसागर के काव्य रूप के संबंध में विभिन्न विद्वान किस प्रकार से अपना मत रखते हैं। डॉक्टर चंद्रबली पांडे ये कहते हैं कि यह एक लीला प्रबंध काव्य या भाव प्रबंध काव्य है। हजारी प्रसाद जी कहते हैं कि यह गीत काव्यात्मक मनोरागों पर आधारित विशाल महाकाव्य है। ब्रजेश्वर वर्मा कहते हैं कि कृष्ण चरित का महाकाव्य है और सर्वसम्मति से लोग इसको ज्ञेय मुक्तक काव्य स्वीकार करते हैं। भ्रमर गीत में कुल 700 पद हैं। प्रोफेसर मैनेजर पांडे ने भ्रमर का तीन रूप बताया है, कृष्ण का प्रतीक, उद्धव का प्रतीक और स्वतंत्र रूप में। भ्रमर गीत को उपालंब काव्य भी कहते हैं। आचार्य शुक्ल इसे ध्वनि काव्य कहते हैं। सूर सारावली में 1107 छंद है। इसकी रचना संसार को होली का रूपक मानकर की गई है। संसार एक होली का रूपक है। साहित्य लहरी में अलंकार और नायिका भेदों के उदाहरण प्रस्तुत करने वाले 118 दृष्टकूट पद हैं।
आचार्य शुक्ल ने लिखा है, वात्सल्य और श्रृंगार के क्षेत्र का जितना अधिक उद्घाटन सूर ने बंद आँखों से किया, उतना किसी और कवि ने नहीं। इन क्षेत्रों का कोना कोना वे झाँक आए थे। ये बहुत बड़ी कोटेशन है शुक्ल के अनुसार। फिर आचार्य शुक्ल कह रहे हैं, सूर की बड़ी भारी विशेषता है नवीन प्रसंगों की उद्भावना। प्रसंग, प्रसंगोद्भावना करने वाली ऐसी प्रतिभा हम तुलसी में नहीं पाते। फिर शुक्ल कहते हैं, आचार्यों की छाप लगी हुई आठ वीणाएँ श्री कृष्ण की प्रेम लीला कीर्तन करने उठी, जिनमें सबसे ऊँची, सबसे सुरीली और सबसे मधुर झंकार अंधे कवि सूरदास की वीणा की थी। ये प्रसिद्ध कोट है आचार्य शुक्ल के द्वारा। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा है कि सूरदास जब अपने विषय का वर्णन शुरू करते हैं तो मानो अलंकार शास्त्र हाथ जोड़कर उनके पीछे दौड़ा करता है। उपमाओं की बाढ़ आ जाती है, रूपकों की वर्षा होने लगती है। संगीत के प्रवाह में कवि स्वयं बह जाता है। यह सूर की विशेषता है जो शुक्ल और हजारी प्रसाद जैसे बड़े विद्वानों ने अपने शब्दों के माध्यम से प्रस्तुत की है। सूरदास अष्टछाप के कवियों में शामिल हैं और उनकी मृत्यु के ऊपर विट्ठलनाथ ने कहा था कि पुष्टि मार्ग को जहाज़ जात है, सो जाए कछु लेनो हो सो लेव, कि जिसको जो प्राप्त करना है वो अभी भी प्राप्त कर सकते हैं। तो सूरदास हिंदी साहित्य के वास्तव में सूर्य की भांति चमकने वाले हैं। आपने सुना होगा कि सूर सूर तुलसी शशि उडगन केशवदास, अब के कवि खद्योत सम जह तह करत प्रकाश। तो इस प्रकार से हमने भक्ति काल के कृष्ण कवि सूरदास का अध्ययन किया। धन्यवाद।